दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो डिल्ली के सीएम स्री अर्बिंट केजरिवाल जी है दुबारा जो कि मई में 55,000 फिया जो कंस्ट्रक्शनल मस्जूर है उनको डेने का ऐलान किये हैं तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि जो ये 55,000 फिया है किनकिन लोगों को मिलेगा और कैसे मिलेगा तो दोस्तो इस वीडियो को पूरा देखे और अच्छी लगए इससे सेयर करें तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं डिल्ली के सीएम अर्बिंड के जरिवाल ने टूइट किया है कि डिल्ली में कंस्ट्रक्शन का काम करने वाले मजदूरों को इस महीने एक बार फिर डिल्ली सरकार 55,000 फिर की मनद देगी डिल्ली के स्रम मंत्री गोपाल राय ने सभी संबंधित अधिकारियों के साथ एहम भैठक किये 40,000 मजदूरों को इसका फायरा मिलेगा गोपाल राय ने कहा है कि सरकार ने फैसला लिया है कि लेवर्ड डेपार्टमेंट में रजिस्टर कंस्ट्रक्शन वर्ग मजदूरों के खाते में इस महीने फिर 55,000 फे भेज़े जाएंगे याद रखना दोस्तों की जो पहले भी भेज़े जा चुके 55,000 फे और अब डुबारा से 55,000 फे भेज़े जाएंगे इससे डिल्ली में रहने बाले करीब 40,000 मजदूरों को राहत मिलेगे इन मजदूरों को पिछले महा भी सरकार ने 55,000 फे की मरट की थी डिल्ली के अंदर बड़े पैमाने पर कंस्ट्रक्शन वर्ग रहते हैं लोकडाउन के वज़े से ये सभी काम धंडे बंद है इसलिए मजदूरों को कल से उनके खाटे में ये रखम भेज़े जाएगी डिल्ली में 55,000 करीब 49,600 मजदूर जिनके खाटे में ये पैसे भेज़े जाएंगे मतलब जितने भी जो डिल्ली में 55 लेवर है जो रजिस्टर लेवर है तो उनको ये पैसे भेज़े जाएंगे डिरेक्ट उनके खाटे में सबसे पहले केंडर सरकार ने सभी राज्ये और केंडर सासित परदेश को कंस्ट्रक्शन मस्टूरों को खाटे में पैसे भेजने के लिए आदेश दिया गया था सरकार ने कहा है कि वेलफियर बोर्ड में सेज फंड में करीब 52,000 करूर रुपे जमा है सरम और रोजगार मंतरी संतोस कुमार गंगावर ने सभी राज्ये और केंडर सासित परदेश को कल्यान बोर्ड दोड़ा इखटा फंड से डिवी टी डारेक्ट वेनिफिसरी ट्रांसफर से सर्मी के खाटे में रकम ट्रांसफर करने के लिए कहा था इस फंड में लगवग 52,000 करोर रुपे जमा है और इस समय लगवग 3.5 करोर निर्मान सर्मी इन निर्मान कल्यान बोर्ड के साथ रजिस्टर है तो दोस्तो इतना ही थी इन्फोर्मेशन तो दोस्तो अगर और भी मेरे पास कुछ अपडेट आती है से रिलेक्टिटम मैं आ इस दिल्ली गोर्ड मेंट दी एल एच आई जी ओ भी तो इसको सर्च मार्ड देना है इसको सर्च माने का दोस्तों जो पहला आपके सामने बेपे चुलेगा जैसे कि आप देख सेकते हैं यहां पर लिखा है दिल्ली जी ओभी डॉट आइंट आपको इस पर किली कर देना है चली इस पर किली कर लेते हैं तो दोस्तों इस पर किली करने के बाद आप जैसा कि देख सकते हैं यहां पर जो कि डिल्ली सरकार की ओफिसियल वेपेज है वह हमारे सामने खुल के आ चुका है तो इसके बाद आपको नीची स्क्रोल करते जाना है स्क्रोल करने के बाद दोस् सरकार आपके सरकार तो अगर दोस्तों आपको हिंडी में ज़्यादा समझ आता है तो यहां पर क्लिक किजिए और अगर दोस्तों आपको इंगलिस में ज़्यादा समझ आता है तो यहां पर क्लिक कर लेता हूं इसके पर दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि लिखा है यह यहां पर उप्सान ने इस पर बना हुआ है इस पर आपको किली करते हैं इसके करने दोस्तो आपको यहां पर देख सकते हैं तो आपको किली कर देना है इस पर किलिए करने बाद दोस्तों देख सकते हैं वह बेपेज नहीं खुले हम डिरेक्ट जो स्टार्टिंग से थी वही प्राग है दोस्तों इस बेप साइट के ना खुलने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं हो सकता है कि इस पर बहुत जारा दवा परने से बहुत जारा लोग जो कि labor department में construction मज़़ूर register है उनको अपने पी उनके bank account में ये पैसे भेज दिये जाएंगे तो दोस्तो अभी कुछ भी पक्का नहीं है कि क्या होगा क्या नहीं होगा कैसे पैसे भेज जाएंगे हमें रेजिस्टर करना होगा या फिर हमारे अकाउंट में ट्रांसर होजाएंगे बीना कोई रेजिस्टर के हुए पर दोस्तो जैसे कुछ इससे डिलेटिड मेरे पास अपडेट आ रहा है तो मैं आपको अपडेट कर दूँगा थांक्यू फर वोचिंग माई वीडियो